नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले कि यूरोप में ऐसी कौन सी बेस्ट कंट्री है जहां पर आप 2023 में काम के सिलसिले से आ सकते हैं। तो जनरली दोस्तों ऐसी बहुत सारी कंट्रीज़ है जहां पर बहुत अच्छा अमाउंट आप अर्न कर सकते हो, लेकिन यहां पर आना इतना आसान नहीं होता है। जैसे जर्मनी, स्वीडन, डेनमार्क, ये ऐसी कंट्रीज़ है जहां पर आप पैसा तो बहुत कमा लोगे, बट यहां पर इंडिया, पाकिस्तान या दुबई से आना बड़ा मुश्किल होता है। तो ऐसी कंट्री आज मैंने लिस्ट करी जो काफ़ी ईजी होगी आपके लिए आना, और साथ ही साथ यहाँ पर जॉब्स भी काफ़ी ज़्यादा अवेलेबल है और salaries भी काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। तो ये सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मैंने ये वीडियो बनाया है। तो ऑफ कोर्स आपने टाइटल में देख ही लिया होगा कि कंट्री इज़ Malta. तीन साल से इसी पर वीडियोस बना रहा हूँ। मैंने पर्सनली भी यहाँ पर काम किया, तो यहाँ के वर्क कल्चर के बारे में भी मैं काफ़ी अच्छे से जानता हूँ। एक स्मॉल सा आइलैंड है दोस्तों Malta, नियर टू इटली, तो एक छोटी कंट्री है, लेकिन the best part is English speaking country Europe के अंदर। तो यहाँ पर क्या है कि आपको एक एडिशनल लैंग्वेज लर्न करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप जर्मनी जाओगे तो आपको जर्मन आनी चाहिए, अगर आप नॉर्वे जाओगे तो आपको नॉर्वेजियन लर्न करनी पड़ेगी। तो ऐसी यूरोपियन कंट्रीज में इनकी लोकल लैंग्वेजेस ज़्यादा भारी पड़ती है इस इंग्लिश लैंग्वेज के ऊपर। बट Malta में ऐसा नहीं, Malta में भी ऑफिशियल लैंग्वेज जो है माल्टीज है, इंग्लिश है, बट इंग्लिश की प्रेफरेंस ज़्यादा दी जाती है। तो उस केस में कभी भी आपको है ना कम्युनिकेट करने में दिक्कत नहीं आने वाली है। और Malta की सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पर सिर्फ हाईली स्किल्ड लोग नहीं आ सकते, यहाँ पर अगर आपके पास education नहीं है तो भी आप आ सकते हो। और काफ़ी इंडियंस से मैं यहाँ पर मिल चुका हूँ, आपने मेरे वीडियोस देखे ही होंगे डिलीवरी जॉब्स के एंड सो ऑन, जितने मैं वीडियोस अभी तक बताने वाला हूँ। मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ में I have been to seven to eight countries, तो उसके जजमेंट के हिसाब से I am making this video why कि अगर काम के सिलसिले से आना चाहते हो तो Malta could be a best option for you. इससे पहले तो दोस्तों जब आप कभी सोचोगे भी कि यार मुझे जो है किसी विदेश में जाना है काम करने के लिए, तो तीन चार चीज़ें आपके माइंड में आएगी। पहली, यार प्रोसेस इजी होना चाहिए, मैं जा सकूं। दूसरी, salaries अच्छी होनी चाहिए, जॉब्स काफ़ी ज़्यादा अवेलेबल होना चाहिए और लैंग्वेज का कोई बैरियर नहीं आना चाहिए। वो चारों ही पॉइंट में Malta बेस्ट है। तो सबसे पहले salaries की बात करते हैं, तो यहाँ पर जो सैलरी, अगर आप मेरी बात करते हैं तो जब मैं काम करता था 2019 में, तो उस टाइम पर मेरी सैलरी हुआ करती थी फाइव यूरो पर आवर, जब मैं एज अ फ्रेशर ज्वाइन किया था। तो वैसे ही यहाँ पर दोस्तों अगर आप एज अ फ्रेशर ज्वाइन करते हैं तो फ्रेशर की सैलरी जो होती है वो फाइव टू सिक्स यूरो होती है। फाइव टू सेवन यूरो के बीच में कहीं ना कहीं आपको मिलने वाली, डिपेंडिंग अपॉन योर वर्क। अगर लो स्किल्ड वर्क है तो शायद फाइव यूरो, अगर हाई स्किल्ड वर्क है तो उस केस में आपको शायद सेवन यूरोज पर आवर, एक घंटे में इतना अमाउंट आप अर्न कर सकते हो। अगर इसी को हम मंथली कैलकुलेट करेंगे तो कहीं ना कहीं बारह सौ से पंद्रह सौ यूरो पर मंथ आप जो है अर्न कर सकते हैं। ये अमाउंट फ्रेशर्स के लिए, अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है। अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है, जैसे फॉर एग्जांपल मैं भी एक दो साल और Malta में जॉब कर लेता और उसके बाद मेरी सैलरी कितनी होती तो उस केस में आपको ये मैं बता देता हूँ, अगर एक्सपीरियंस है तो आपको पर आवर जो सैलरी मिलने वाली है वो मिलने वाली समवेयर अराउंड सात से लेकर दस यूरो के बीच में, सात से नौ के बीच में कहीं भी हो सकती है। और इसी को अगर हम मंथली कैलकुलेट करेंगे तो somewhere around two thousand to two thousand five hundred euros तो आप अर्न करोगे ही करोगे। और ये जो salaries मैं बता रहा हूँ ये कम से कम है, मतलब इतना तो बना ही लोगे फॉर श्योर। और मेरे वीडियोस भी आपने देखे होंगे जितने मैंने बनाए हैं क्लीनिंग के ऊपर, फैक्ट्री जॉब्स के ऊपर, डिलीवरी जॉब्स के ऊपर, उन सब में मैंने बताया कि यार ये लोग ही इतना इतना कमा रहे हैं कि दो हज़ार पच्चीस सौ यूरो, जो कि इंडिया में एक हाईली स्किल्ड प्रोफेशनल भी नहीं कमा पा रहा है। तो that is the reason, that is the power of Malta कि यहाँ पर salaries काफ़ी अच्छी होती है। नाउ सेकंड पॉइंट इज कि बहुत सारी कंट्रीज है दोस्तों यूरोप में, लेकिन सभी जगह जॉब्स अवेलेबल नहीं है। आप इटली की बात कर लो, अनएम्प्लॉयमेंट काफ़ी ज़्यादा है, जॉब्स की अवेलेबिलिटी इतनी नहीं है। वैसा नहीं है MALTA के केस में। Malta is famous for tourism, तो टूरिज्म की वजह से यहाँ पर इतनी जॉब्स अवेलेबिलिटी है, मतलब मैं कितने भी लोगों से मिला हूँ ना MALTA में, every single one has a job. तो सबको यहाँ पर जॉब मिलती है। और एशियंस क्या होता है कि बहुत हार्ड वर्किंग होते हैं, तो यहाँ पर एशियंस की तो ज़्यादा वैल्यू होती है, क्योंकि हम लोग क्या टाइम नहीं देखते, हम बारह घंटे भी करेंगे, तेरह घंटे भी करेंगे, और ऐसा माल्टीज के केस में नहीं होता। ये लोग एक लिमिटेड वर्क आवर्स करते हैं और वर्क लाइफ बैलेंस थोड़ा ज़्यादा मेंटेन करने की कोशिश करते हैं। तो वो चीज़ यहाँ पर अच्छी लगी मुझे कि यार जॉब अवेलेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है। एंड दोस्तों जॉब्स अवेलेबिलिटी में भी ऐसा नहीं कि भाई जिनका डिग्री कंप्लीट किया हुआ, जिन्होंने एमबीए किया हुआ, उन्हीं के लिए जॉब है। यहाँ पर अगर आपके पास education नहीं भी है तो भी आप यहाँ पर जॉब्स कर सकते हो, जैसे कि डिलीवरी जॉब्स। ज़्यादातर एशियन जो डिलीवरी जॉब्स में करते हैं उनके पास जो एज सच कोई डिग्री नहीं होती है। साथ ही साथ सिर्फ और सिर्फ अगर रिक्वायरमेंट की बात है तो सिर्फ और सिर्फ मीडियम इंग्लिश लेवल का नॉलेज आपके पास होना चाहिए, थोड़ी बहुत इंग्लिश आनी चाहिए ताकि आप सिर्फ और सिर्फ कम्युनिकेट कर सको और अंडरस्टैंड कर सको कि सामने वाला क्या बोल रहा है। That is the only requirement. और लो स्किल्ड काफ़ी जॉब्स यहाँ पर मिल जाएगी। अगर आप पूछते हो कि जनरली एशियंस जो पाकिस्तानीज है और या इंडियंस है, तो ये लोग किस जगह पर जॉब करते हैं, किन फील्ड सेक्टर्स में जॉब करते हैं, तो जनरली ज़्यादातर इंडियंस जो मैंने देखे ना जॉब करते वो डिलीवरी जॉब्स में देखा। मैं एक रेशियो एग्जैक्ट तो नहीं बता सकता हूँ, लेकिन सिक्सटी परसेंट जो डिलीवरी वर्कर्स होंगे MALTA में वो सारे के सारे इंडियंस होंगे। तो ज़्यादातर इंडियंस जो है वो डिलीवरी जॉब्स के लिए आते हैं। इसके बाद अगर दूसरी जॉब्स की बात करें तो फैक्ट्री वर्कर्स के लिए आते हैं, कंस्ट्रक्शन जॉब्स के लिए आते हैं, क्लीनिंग या होटल स्टाफ वगैरह जो है, इन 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 फील्ड्स के लिए ही ज़्यादा इंडियंस आते हैं। अगर आपके पास education है तो there are various other factors also. अब जैसे कि मोस्ट डिमांडिंग जो जॉब्स होती है MALTA में, उसके ऊपर एक बार बात कर लेते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो डिमांड में है वो है आईटी इंडस्ट्री। आईटी इंडस्ट्री में भी जो है सॉफ्टवेयर और गेमिंग इंडस्ट्री में अगर आप एजुकेटेड हो, आपने डिग्री करके रखी, तो इस केस में ये सबसे टॉप डिमांडिंग जॉब है, जिसमें आपको मतलब किसी एजेंट की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, डायरेक्ट आप कंपनी में एप्लीकेशन करेंगे, they will take your interview और डायरेक्ट आप यहाँ पर आ सकते हो। सेकेंड जो टॉप इंडस्ट्री है दोस्तों वो है हेल्थ केयर इंडस्ट्री। MALTA में आप मान सकते हो सिक्सटी परसेंट ऑफ जो हेल्थ केयर वर्कर्स है वो एशियंस है। तो नर्सेस के लिए ज़्यादातर आते हैं, डॉक्टर्स के लिए आप अप्लाई कर सकते हो मोस्टली, बट नर्सेस के लिए मैंने देखा और ज़्यादातर नर्सेस भी जो है वो केरला से आती हैं। थर्ड सेक्टर है दोस्तों फिनेंस का सेक्टर, जैसे मुझे भी काफ़ी बोला गया था जब मैं वहाँ पर जॉब कर रहा था, तो वहाँ पर मुझसे बोलते थे कि तू दीपांश, दीपांशु तेरे पास अगर कोई सर्टिफिकेशन है अकाउंटिंग का तो तू जॉब कर सकता है यहाँ पर, या कैसे भी करके इंडिया से कोई सर्टिफिकेशन लिया। और यहाँ पर जब फाइनेंस में जो salaries होती है ना वो काफ़ी हाई होती है दोस्तों। तो एक फाइनेंस भी काफ़ी यहाँ पर डिमांडिंग सेक्टर है। इसके बाद एज यूजुअल टूरिज्म सेक्टर तो है ही दोस्तों। टूरिज्म में क्या रहता है कि आपको जो है होटल इंडस्ट्री में काफ़ी जॉब्स मिलते हैं, होटल्स में कर सकते हो, रेस्टोरेंट्स में कर सकते हो, क्योंकि Malta is all about tourism, एक छोटा सा आइलैंड है, तो यहाँ पर पूरे यूरोप के टूरिस्ट वहाँ पर जाते हैं और अपना वेकेशन एंजॉय करते हैं। So these are some of the hot sectors जहाँ पर आप जो है जॉब्स के लिए एप्लीकेशन कर सकते हो। थर्ड है दोस्तों अनएम्प्लॉयमेंट रेट। अगर मुझसे पूछते हो यूरोप में यार सबसे कम अनएम्प्लॉयमेंट रेट किसका, तो लोवेस्ट की बात करें तो इट्स थ्री परसेंट इन माल्टा। सिर्फ सौ में से तीन लोग ऐसे होते होंगे जिनकी जॉब्स नहीं लगती होगी, बाकी 97% लोगों की यहाँ पर जॉब्स लगती है। इसलिए मैंने बोला था कि यहाँ पर जॉब्स की जो अवेलेबिलिटी वो काफ़ी ज़्यादा है और उसी की वजह से रीज़न ये है। वो तीन लोग की जो जॉब नहीं लगती होगी शायद वो तो कुछ करना चाहते ही नहीं होंगे, शायद उसी के कारण हो सकता है, अदरवाइज ऐसा कोई रीज़न नहीं होगा। तो यहाँ पर जॉब्स अवेलेबिलिटी काफ़ी, एक जॉब छोड़ोगे तो दूसरी जॉब, दूसरी जॉब छोड़ोगे तो तीसरी जॉब। ऐसे मैंने ऐसे काफ़ी सारे माल्टीज वर्कर्स देखे जो दो दो शिफ्ट्स में जॉब करते हैं, सुबह शेफ की जॉब रहेगी, शाम को कंस्ट्रक्शन की जॉब रहेगी, ऐसा मतलब ये मेंटेन करके चलते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, जैसे मैंने बताया था कि यार इजी प्रोसेस होना चाहिए, तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा एडवांटेज है कि यार आपको जो है ना वर्क परमिट लगना काफ़ी ईजी होता है as compare to other countries, क्योंकि सबसे पहले तो अगर आप डायरेक्ट अप्लाई करते हैं विदाउट एनी एजेंट तो उस केस में आपको है ना टू एट्टी यूरोज़ का जो है फीस पे करना पड़ता है, जो भी कई केसेस में आपका एम्प्लॉयर ही पे कर देता है, तो फ्री में भी ऐसा Malta work permit आपको मिल सकता है। उसके बाद यहाँ पर जो वीज़ा फीस है वो जस्ट सिक्सटी सिक्स यूरोज़ की है अगर इंडिया से आप अप्लाई कर रहे हो तो, और इसका प्रोसेसिंग टाइम जो है वो टू मंथ्स तक का, वैसे तो फिफ्टीन वर्किंग डेज का आता है बट मैं बता रहा हूँ आपको टू मंथ्स तक का टाइम लग जाता है। और इसके पहले तो इंटरव्यूज़ भी नहीं होते थे, अभी भी रेयर केसेस में कई कई इंटरव्यूज़ होते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जिसके थ्रू आप इजीली यहाँ पर आ सकते हो। सो ये एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट है दोस्तों सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट इंग्लिश लैंग्वेज। यार ये पॉइंट जब आप यूरोप में आओगे ना तब आपको समझ आएगा, क्योंकि मैं इटली गया हूँ, मैं जो है हंगरी गया हूँ, मैं स्पेन गया हूँ, मैंने ये सभी कंट्रीज़ का देखा हो जब सिनेरियो तो पता चला कि यहाँ पर इनकी लोकल लैंग्वेज इंग्लिश लैंग्वेज पर काफ़ी भारी है। तो मतलब अगर आपको यहाँ पर जॉब करना है तो भैया आपको इनकी लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए, अगर इनकी लोकल लैंग्वेज नहीं आएगी तो जॉब से मिलना आपको काफ़ी मुश्किल हो जाएगी, और सामने वाला बंदा जिसको यहाँ की लोकल लैंग्वेज भी आ रही होगी तो वो उसको कंपनी जो है रिक्रूट कर लेगी। तो सबसे बड़ा डिफॉल्ट है कि यहीं पर हो जाता है इन कंट्रीज में जो अदर यूरोपियन कंट्रीज है, बट माल्टा के केस में ऐसा नहीं है। इंग्लिश लैंग्वेज मतलब 97% percent of people speak in English language, and इसी के कारण जो है आपको कभी भी लैंग्वेज की प्रॉब्लम नहीं आने वाली है दोस्तों। तो ये कुछ पॉइंट्स थे मेरे नज़रिए से। मैंने काफ़ी वर्क परमिट्स देखे हैं लगते हुए, मैंने काफ़ी लोगों को जॉब्स करते हुए देखा, मैंने लाइव डिलीवरी एक्सपीरियंसेस दिखा है, काफ़ी जो इंडियंस है शेफ़ की जॉब कर रहे हैं, वेटर्स की जॉब कर रहे हैं, डिश क्लीनिंग की जॉब कर रहे हैं, क्लीनर की जॉब कर रहे हैं, ऐसी जॉब्स के लिए आते हैं जिनके पास लो स्किल्ड है। और हाई स्किल्ड जो वर्कर्स है वो इधर या तो आईटी फील्ड्स में आते हैं या फाइनेंस के फील्ड्स में आते हैं, और या तो अगर आपने मेडिकल से कोई कोर्स करके रखा तो नर्सिंग के कोर्स में आते हैं। तो ये जनरली सेक्टर्स है जिसमें ज़्यादातर एशियंस आते हैं। अब जो है दोस्तों, ये तो मैंने पॉइंट्स बता दिए कि भैया आपको MALTA आना चाहिए, नो डाउट देयर इज, मतलब एक भी ऐसा फैक्टर नहीं जिसकी वजह से मैं आपको रोकूंगा कि मत आओ। और अगर ऐसा कोई कर रहा है तो वो चाहता नहीं होगा आपको आने देना, क्योंकि आ, मैंने जितना देखा दूसरी कंट्रीज़ का एक्सपीरियंस लिया हुआ है तो Malta is the best country for work. अगर सिर्फ काम करना चाहते हो, स्टडी के लिए दूसरी है, उसके ऊपर भी मेरा एक वीडियो आने वाला है नेक्स्ट, बट वर्क के लिए आना चाहते हो तो Malta could be a best option. अब अगर आपको MALTA आना है तो आने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैं जो है कुछ Job Websites बता दूंगा, तो उसके थ्रू आ सकते हो। और अगर किसी एजेंट के थ्रू आना है तो उसके लिए फिर आपको पाँच छः लाख रुपए पे करके आना पड़ेगा। इन जॉब साइट्स जो डिस्क्रिप्शन में रहेगी, यहाँ से आप फ्री ऑफ कॉस्ट आ सकते हो। बस आपको यहाँ पर एम्प्लॉयर फाइंड करना है। एम्प्लॉयर जो है आपका, जो MALTA में यहाँ पर एम्प्लॉयर मिल जाएगा आपको, वही आपकी पूरी वर्क परमिट की प्रोसेस कर देगा, तो काफ़ी हो जाएगा, सॉर्टेड हो जाएगी चीज़ें, आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अपने एंड से। तो यही चीज़ें हैं दोस्तों जो मैं आपसे शेयर करना चाहता था दिल से, बहुत टाइम से। और आई होप कि ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा, और अगर यूज़फुल रहा होगा तो आपको सिर्फ करना है लाइक, शेयर, और अगर कुछ भी डाउट है यहाँ पर आने के लिए तो आपको करना है comment in the comment section. तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन आप सभी को all the very best for your Malta की वर्क परमिट के एप्लीकेशंस के लिए। Till then bye bye, take care, thank you so much for watching this video, bye.